नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 50 साल है और इस पाम को देखे तो इन्होंने काफ़ी उतार चढ़ाव इस हाथ में इन्होंने देखे होंगे। पॉजिटिव साइन भी है और साथ में संघर्ष भी दिख रहा है, फेट लाइन पर भी दिख रहा है और जीवन रेखा पर भी दिख रहा है, एक एक करके। पर ये लास्ट संघर्ष था, इसके बाद इनका जीवन उत्तम रहने वाला है। उसके बाद कोई राहु रेखाएं इनको परेशान करती हुई निकट भविष्य में तो दिख नहीं रही है। तो ये लास्ट इन्होंने संघर्ष सहन किया, इसके बाद इनके जीवन में धीरे धीरे समृद्धि आती जाएगी और संपन्नता की ओर और बढ़ते जाएंगे। सब कुछ है इस पाम में। इस पाम को देखें तो ये रेक्टेंगल शेप पाम है, तो व्यक्ति बैठे बैठे या बोलकर कार्य करता है। यहाँ पर देखें तो अंगूठा काफ़ी सशक्त है, फर्स्ट फैलेंज भी बड़ा है, पर थोड़ा सा नुकीला, थोड़ा सा हल्का सा कम है, तो थोड़ी सा ध्यान भटकता भी होगा। और सेकेंड फैलेंज इतना मांसल नहीं है, तो कहीं ना कहीं व्यक्ति कॉम्प्रोमाइज नेचर का होता है। फर्स्ट उंगली बहुत बड़ी है। ये जब उंगली बड़ी होती है तो एक सबसे बड़ा प्रश्न सताता है व्यक्ति को, वो है ईगो का। इनके ईगो बार बार हर्ट होते हैं। ये एक तरह का रोग है, इनको समझ लेना चाहिए, एक रोग मिला हुआ है इनको। जब भी इस तरह की स्थिति पैदा हो, जैसे डायबिटीज़ वाला पता चलता है कि उसको डायबिटीज़ है और वो मिठाई खाना छोड़ देता है, पर कहीं ना कहीं पार्टी में गया या शादी के भोज में गया तो एक आध चोरी कर लेता है कि एक आध मिठाई का टुकड़ा खा लूँ। बस उस तरह से आप भी समझिए, आपको बार बार ये प्रश्न सताता होगा ईगो का, पर जब भी इस तरह की स्थिति पैदा हो तो आप उसे रूल आउट कर लीजिए, उसे समझिए ये मेरा रोग है, ये व्यक्तिगत रूप से आपको परेशानी में डालता है, इसके कारण किसी और को परेशानी नहीं होती, आप ही अंदर कचोटते रहते हो। तो ये प्रॉब्लम है, इसको आप रूल आउट कीजिए। फिर भी कहीं ना कहीं कभी ना कभी ये स्थिति पैदा होगी, जैसे डायबिटीज़ वाला व्यक्ति कभी ना कभी चोरी छुपे मिठाई खाने की कोशिश करता है, वैसे आपके जीवन में भी बीच बीच में इस तरह का दौर आएगा, पर उसे फेस करिए। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है। <coughs> व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और जिसकी ये उंगली और अंगूठा व्यवस्थित हो तो आधी जंग तो व्यक्ति ऐसे ही जीत लेता है। और ये हाथ का कलर देखिए कितना अच्छा है, काफ़ी सुंदर कलर है इस हाथ का। इस तरह का कलर अच्छा खासा धन व्यक्ति को जीवन में देता है। पर इनकी फेट लाइन पर भी और जीवन रेखा पर भी बहुत कुछ हलचल हुई है।
अब इनके बुध पर्वत को देखें तो एक खड़ी लाइन, दूसरी। जब बुध पर्वत आपका अच्छा होता है और खड़ी लाइनें होती है तो व्यक्ति दिखने में सुंदर होता है, प्लस उसकी वाणी अच्छी होती है, प्लस बेसिक विज्ञान और टेक्नोलॉजी का भी नॉलेज, चाहे कॉमर्स का स्टूडेंट हो तो भी व्यक्ति के जीवन में होती है। तो इतने सारे गुण व्यक्ति को, और बिजनेस में तो ये लोग काफ़ी मास्टर होते हैं। यहाँ पर देखें तो एक अच्छा सा शुक्र वलय मैं क्लोजअप में दिखाऊंगा, एक थोड़ा सा यहाँ पे हल्का है पर ये कंप्लीट शुक्र वलय है। अगर ये थोड़ा सा भी टूटा होगा तो मूड स्विंग का प्रॉब्लम रहता होगा, सुबह अलग, शाम को अलग, दोपहर को अलग, रात को अलग। पर अगर ये कंप्लीट होगा, इंक लगाने पर पता चलता है हाथ पर कि ये कंप्लीट है कि अधूरा है। ये होने पर अगर पहले से है, बचपन से है, तो व्यक्ति जैसे ही जन्म लेता है परिवार संपन्न बनते जाता है और ये जीवन भर साथ देता है। जहां आम इंसान एक हज़ार कमाता है, वहां पर ये शुक्र वलय वाले व्यक्ति जैसा हाथ लाखों और करोड़ों कमाते हैं। अगर हाथ अच्छा हुआ तो करोड़ों भी कमाते। और एक अच्छी सी साइन इनके हाथ में बनी हुई है जो मैं जब क्लोजअप दिखाऊंगा, एक बहुत बड़ा ट्रायंगल है। जब इतना बड़ा ट्रायंगल अगर सन माउंट पर है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा अमीर होता है, पैसे अच्छे खासे उसके पास होते हैं और मन की सारी इच्छाएं लगभग पूरी होती है। ये भी एक खासियत इस ट्रायंगल की है। यहाँ पर मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन जो है वो काफ़ी बनी हुई है, ये देखिए। तो जीवन में मल्टीपल प्रॉपर्टी अभी निर्माण करेंगे या खरीदेंगे। इनकी वर्तमान आयु पचास साल है। यहाँ पर दो लाइनें हैं। जब दो लाइनें होती है तो व्यक्ति में बेसिक नॉलेज तो अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति विकास भी करता है, पर साथ साथ में देखे बेसिक नॉलेज के साथ अगर छोटी लाइन दूसरी है यहाँ पर, तो व्यक्ति को अपने ज्ञान पर घमंड भी रहता है। ये भी एक माइनस पॉइंट रहता है। पर लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। अब यहाँ पर देखें तो एक रेखा चल रही है सीधी इधर शुक्र सूर्य पर्वत की ओर। ये बहुत बार व्यक्ति को रेंटेड इनकम की ओर या सूर्य पर्वत की ओर जा रही है तो विदेश से इनकम की ओर इशारा कर रही है। और एक रेखा यहाँ से चली, ये ऊपर चली, ये चली और एक फेट लाइन वलय के साथ मिक्स होकर यहाँ चल रही है। ये जब लाइन होती है तो भी व्यक्ति काफ़ी उन्नत होता है।
ये सरकारी लाभ, पॉलिटिकल लाभ या किसी कंपनी पर बहुत हायर लेवल पर पहुंचना, इस तरफ इशारा करता है। कहीं ना कहीं ये अच्छी पोस्ट पर पहुंचते, अच्छी जगह पर पहुंचते, उस पर ये फोकस करती है, क्योंकि सूर्य पर्वत से सीधी गुरु पर्वत की ओर जाती है, तो ये उस पर इशारा जाता है। और कंटिन्यू रेखाएं बनी हुई है, तो बुढ़ापे में भी कंटिन्यू इनकम इनके जीवन में आती रहेगी। गुरु पर्वत पर देखें तो एक लाइन, दो, तीन, ये मल्टीपल इनकम की रेखा है। और थोड़े से ये लोग सेवाभावी भी होते हैं। और यहाँ पर गुरु पर्वत को देखें तो ये स्पष्ट समझ में नहीं आ रहा है, पर यहाँ से अगर उभार होगा तो थोड़ी सी परिवार की समस्या और सांसारिक समस्याएं व्यक्ति के जीवन में रहती जरूर है। और गुरु पर्वत इतना भी बड़ा नहीं है जितना चाहिए, तो हो न हो ये परिवार से दूर रहने का भी नौबत इनके जीवन में आई होगी। जो खुद का परिवार होता है, यानी खुद का, यानी जो माँ बाप का है या चाचा है या इस तरह का जो परिवार है, उससे दूर रहने की नौबत आती है जब थोड़ा सा भी गुरु पर्वत छोटा होता है तो। अब चलते हैं इनके अंदरूनी मंगल की ओर। अंदरूनी मंगल पर मुझे यहाँ पर स्टार दिख रहा है। अगर ये स्पष्ट स्टार होगा तो 100% व्यक्ति के जीवन में एकड़्स में जमीन प्राप्त होती है। इंडिविजुअल स्टार होना चाहिए, किसी मंगल रेखा पर स्टार होने का फल इतना नहीं मिलता। इंडिविजुअल जब स्टार होता है मंगल पर तो उसका एकड़्स में फायदा मिलता है, यानी जमीनें एकड़्स में होती है, 5 एकड़, 10 एकड़, 25 एकड़, 50 एकड़, 100 एकड़। कई लोगों को तो 500-500 एकड़ जमीनों का मालिक देखा गया है। तो ये स्टार अगर होगा यहाँ पर इंडिविजुअल तो 100% इनको इस तरह का फ़ायदा लाभ मिला, क्योंकि मुझे दो स्टार दिख रहे हैं, एक यहाँ पर भी एक यहाँ पर भी, और बहुत सारी रेखा है। बहुत ज़्यादा चिंतित स्वभाव के होंगे ये, छोटी-छोटी बातों में काफ़ी चिंता करते होंगे। हाँ, बहुत बार परिस्थितियाँ चिंता करवाती है और बहुत बार व्यक्ति खुद चिंतित होता है। और इसका बेस्ट इलाज है, ज़्यादा हो गई तो आप डिप्रेशन का भी शिकार बन सकते हो, और इसका बेस्ट इलाज है मेडिटेशन और भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाना। ये दो इलाज है, ये आप करिए, आपको काफ़ी रिलैक्स होगा। और अंदरूनी मंगल इतना मजबूत नहीं है तो शारीरिक रूप से व्यक्ति कहीं ना कहीं थोड़ा सा कमज़ोर महसूस करता है, और जैसे 35-40 के आसपास आता है उस समय उसको महसूस होना चालू होता है। पर ज़िंदगी जीने में कोई ज़्यादा तकलीफ नहीं आती। 80-80, 90-90 साल व्यक्ति जीता है और शांति से जीता है।
भारी मंगल काफ़ी अच्छा है, तो जब किसी से मिलते होंगे तो एनर्जी के साथ मिलते होंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता होगा। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। इन्होंने भरपूर संकटों का सामना अपने जीवन में किया होगा, भरपूर। और ज़्यादातर मैंने राहु रेखा वाले लोगों के हाथ में इस तरह का भारी मंगल ऑलवेज उठा हुआ पाया है, क्योंकि उनको संघर्षों से सामना करना रहता है। इनका चंद्र पर्वत भी अच्छा है, तो कभी ना कभी विदेश से संबंध व्यक्ति का आता ही है। और इनकी जीवन रेखा से भी एक रेखा जा रही है, तो ऐसी जब रेखाएं जाती है तो आना जाना विदेश में लॉन्ग स्टे ये कभी भी पॉसिबल होता है, कभी भी। और चंद्र पर्वत जिसका अच्छा होता है उसकी परचेस पावर बहुत अच्छी होती है, सोच कंप्लीट रिफाइंड होती है। ये लोग नई नई चीज़ें करने का शौक रखते हैं। ये सारे गुणधर्म व्यक्ति को चंद्र पर्वत से मिलते हैं। पानी भी अच्छा लगता है, दूध से बनी कोई ना कोई वस्तु बहुत भाती है। और इनकी यहाँ पर देखें कितना बड़ा मनी ट्रायंगल हाथ में बना हुआ है, काफ़ी बड़ा मनी ट्रायंगल इनके हाथ में बना हुआ है। इस तरह का मनी ट्रायंगल व्यक्ति के जीवन में अच्छे खासे इनकम के सोर्स क्रिएट करवाता है, अच्छे खासे। और साथ में शुक्र वलय का भी साथ मिला हुआ है, तो सोने में सुहागा है। तो ये एडवांटेज इनके जीवन में भरपूर है और जीवन भर रहेगा और अच्छी खासी संपत्ति अपने जीवन में जमा कर लेते हैं। शुक्र पर देखे तो थोड़ी सी ये बारीक रेखा मुझे परेशानी में डाल रही है। जब ये रेखाएं होती है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति को ऐसा लगता है किसी ने बांध के रखा हो, आगे बढ़ने नहीं मिलता। इस तरह की फीलिंग इनको भी आती होगी। इसका उपाय मैं दे दूंगा। बाकी अगर ओवरऑल देखा जाए तो शुक्र पर्वत अच्छा है, गुलाबी है, तो इनकम भी अच्छी आती है, व्यक्ति खर्च भी अधिक करता है। ये दोनों एडवांटेज व्यक्ति को मिलते हैं। और साथ में गुरु भी अगर मजबूत होता, बहुत कमज़ोर भी नहीं है और बहुत मजबूत भी नहीं है, मध्यम टाइप का है, तो ये दोनों अगर बैलेंस किए जाए तो और ज़्यादा धन की प्राप्ति व्यक्ति के जीवन में होती है। और लोग इस तरह के लोग शौकीन होते हैं, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा रखते हैं और इनको गर्मी जरा भी पसंद नहीं आती। अब इनकी हृदय रेखा के देखें दो पार्ट है। एक तो पूरी गुरु पर्वत से शुरू होकर सीधी चल रही है और उसमें से एक शाखा निकलकर पूरी गुरु पर्वत को घेर रही है। ये डबल तरह के माइंड के धनी होते हैं, यानी डबल दोहरी पर्सनालिटी होती है। एक तो आपकी गुरु पर्वत से शुरू हुई तो भरोसा हो गया, भरोसे लायक इंसान हो जाता है, और ये भी जब रेखा गुरु तक पहुंचती है तो ये भी उस तरफ शो करती है। कौ लेती है तो भावनाओं में भी निर्णय लेता है व्यक्ति, थोड़ा प्यार का प्रदर्शन करना भी पसंद करता है जवानी के दिनों में, ये सारी चीज़ें। और हार्ट लाइन एकदम सिंपल है, तो व्यक्ति ज़्यादा बोझा भी नहीं रखता, एक अच्छा सा जीवन जीता है। पर ये लाइन जब यहाँ से निकलकर गुरु पर्वत की ओर जाती है तो व्यक्ति में एक और खासियत पाई जाती है, इनकी एक्सपेक्टेशन लेवल ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा। ये एक्सपेक्टेशन ज़्यादा व्यक्ति को परिवार में प्रॉब्लम क्रिएट करती है, क्योंकि परिवार के लोग पेड नहीं होते, उनके बीच में प्रॉब्लम क्रिएट होती है। पर ये जब कमर्शियल लेवल पर इस तरह की हार्ट लाइन का सब्जेक्ट आता है तो ये ज़्यादा अर्न करते, ज़्यादा पैसे कमाते, क्योंकि ये एक सिस्टम में चलने वाले लोग होते, सिस्टम से काम करते और हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों से भी बहुत अच्छा काम ले पाते, क्योंकि इनकी एक्सपेक्टेशन लेवल बहुत हाई रहती है। तो ये दोनों तरफ से बेनिफिट, एक तरफ से बेनिफिट है, एक तरफ से नुकसान है। अब इनकी माइंड लाइन को भी देखें तो यहाँ से शुरुआत हो रही है गुरु पर्वत से, और ये सीधी चलकर ये सीधी बुध पर्वत की ओर देख रही है और उसमें से एक शाखा नीचे भी जा रही है। जब ये शाखा इस तरह से नीचे होती है तो जनरली नींद से रिलेटेड प्रॉब्लम व्यक्ति को आता है कभी ना कभी जीवन में। एक चीज़ ये हो गई। और जब बुध पर्वत की ओर देखती है तो कोई ना कोई कला इनके पास होती है पैसा कमाने की, कोई ना कोई कला, और उसके कारण व्यक्ति पैसा कमाता है और अच्छा पैसा कमाता है। तो ये भी चीज़ है। और गुरु पर्वत से जब शुरू होती है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और जब माइंड लाइन थोड़ी सी छोटी होती है तो बुद्धि प्रतिभा में कमी नहीं होती, पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा दबाव आया तो व्यक्ति विस्फोटक होता है। अब चलते इनके जीवन रेखा पर। अब जीवन रेखा और फेट, आ, फेट लाइन के लिए हम इनके क्लोजअप का यूज़ करेंगे। उसके पहले जो नीचे का पार्ट अगर क्लोजअप में नहीं आया होगा तो पहले डिस्कस कर ले। ये जीवन रेखा घूमकर पूरी शुक्र पर्वत को घेर रही है, यानी पारिवारिक सोच वाला इंसान होता है, परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से टच रहता है। कहीं बाहर भी गए तो 5 बार 10 बार फ़ोन करेंगे, इस तरह की मानसिकता होती है। सिटी में भी कहीं 2-4 घंटे के लिए भी गए तो 1-2 बार तो फ़ोन घर में करेंगे। एक तो चीज़ ये, इसी जीवन रेखा से एक शाखा चल रही है, ये व्यक्ति को विदेश में आना जाना और लॉन्ग स्टे भी शो करती है, और व्यक्ति सेटल होना चाहे तो भी हो सकता है।
एक रेखा ये जो निकल रही है, ये बहुत बार व्यक्ति को एडिक्शन जैसा महसूस करती है, यानी एक दो घंटे ये लोग काम करते हैं, उसके बाद व्यक्ति को एक खालीपन का एहसास होता है। पर जनरली ये जो एडिक्शन लाइन है वो ऐसे घूम के ऐसे घूमती है, ये घूम नहीं रही है तो हो सकता है ये एक बुध रेखा ही हो, एडिक्शन वाला पार्ट ना हो। नहीं तो एडिक्शन होता है तो व्यक्ति चाय की, कॉफ़ी की, कामुकता की, धर्म की कोई ना कोई एडिक्शन लगाता है, दवाई की, सिगरेट की, कोई ना कोई। पर ये घूमती है जनरली, इस तरह की लाइन ऐसे राउंड लेती है, पर ये राउंड नहीं ले रही है तो इसको एक एक्स्ट्रा बुध रेखा गिन सकते हैं। और ये फेट लाइन पूरी केतु पर्वत से शुरू हो रही है, तो व्यक्ति जब शुक्र वलय वाला व्यक्ति रहता है तो खाते पीते घर में जन्म लेता है, बेसिक चीज़ों के लिए कभी लड़ाई नहीं करनी पड़ती, आसानी से बचपन निकला रहता है। अब इनके क्लोजअप का सहारा लेते हैं हम, ये इनका क्लोजअप। यहाँ पर देखें इनकी एक 33 के आसपास बहुत बड़ी कोई संकट इनके जीवन में आई होगी, भरपूर भरपूर। और एक 25 और 27 के आसपास ऑफशूट भी मिले, और उसके पहले भी बहुत सारी राहु रेखाओं ने काटा बचपन से, तो रुकावटें तो भरपूर आई होगी बचपन में भी। हर 2-4 साल में कोई ना कोई रुकावटें बचपन से चालू हुई होगी, और बीच का पीरियड ठीक गया होगा। और ये एक 25 और 27 के आसपास ऑफशूट मिला इनको, और एक पास में एक ऑफशूट और दिख रहा है, इसका भी बेनिफिट इनको मिला होगा। और एक यात्रा भी इस पीरियड में हुई होगी कोई ना कोई इनके जीवन में, लंबी यात्रा हुई होगी। एक 33 के आसपास भरपूर राहु रेखाओं ने काटा। इस पीरियड में कोई ना कोई भारी रुकावट का सामना इन्होंने किया होगा, भारी रुकावट का, क्योंकि दो तरफ से राहु रेखा आकर कट की, और उसके एक आध साल के अंदर ही एक बहुत बड़ा ऑफशूट इनके जीवन में गया। इस पीरियड में भी कोई ना कोई बेनिफिट इनको जीवन में मिली होगी, कोई सफलता इनको जीवन में मिली होगी। फिर एक 39 के आसपास एक राहु रेखा ने काटा, इस पीरियड में भी कोई ना कोई संकट आया होगा। एक 43 के आसपास राहु रेखा ने काटा है, इस पीरियड में भी कोई ना कोई संकट आया होगा। एक 49 या 48 के आसपास राहु रेखा ने काटा, इस पीरियड में भी कोई ना कोई संकट आया होगा। और एक रेखा यहाँ से निकलकर ऐसे चल रही है, तो ये जनरली 40 के आसपास अगर ये जीवन रेखा से निकल कर निकलती होगी तो कोई कोई ना कोई नियरर एंड डियरर का डेथ हुआ होगा और उसका आशीर्वाद लॉन्ग समय तक इनके जीवन में चल रहा है। अगर ऐसा कोई व्यक्ति का किस्सा हुआ होगा तो उसके नाम पर कोई ना कोई सेवा का कार्य आपको करना चाहिए, क्योंकि उसका आशीर्वाद आपके जीवन पर बना रहा है। और ये लास्ट राहु रेखा थी, इसके बाद कोई ऐसी राहु रेखा मुझे दिख नहीं रही है कहीं पर भी। तो ये लास्ट संघर्ष था आपका। अभी आपकी फेट लाइन पर चले, फेट लाइन पर देखें तो एक पीरियड आया होगा लगभग आपके उम्र 24-25 के आसपास, और यही पीरियड देखिए ये ऑफशूट है 25 के आसपास, ये राहु रेखा। उसके बाद एक 32-33 के आसपास, ये देखिए ये 32-33, एक छोटी सी 36 के आसपास भी आपको कट है, तो ये छोटा सा कट यहाँ पर भी है। उसके बाद ये जो पीरियड गया होगा आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक का, ये लगभग 41-42 तक का पीरियड आपके लिए काफ़ी संघर्ष वाला रहा होगा, क्योंकि ये यहाँ पर आपकी धन रेखा सूजन भरी है, काफ़ी तकलीफों का सामना किया होगा आपने, ट्रिमेंडस। और उसके बाद ये लगभग 45 के आसपास एक बिजनेस शुरू हुआ होगा और एक बिजनेस की घुमाव आई और ये आगे चल रही है। और इस पर भी देखें तो एक कट आया है 48-49 के आसपास और यहाँ पर ये राहु रेखा। इसके बाद लगभग 50 के आसपास एक इन्वेस्टमेंट आएगा या परिवार के लिए खर्च आएगा, और इस बिजनेस के लिए इस इनकम की जो लाइन है इस पर आपको खर्च आएगा 51 या 52 के आसपास, और ये लाइन पर 50 के आसपास कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट या परिवार के लिए खर्च आएगा। और इसके बाद आपकी फेट लाइन यहाँ से भी मजबूत होकर ये आगे चल रही है और ये लाइन भी मजबूत होकर आगे चल रही है। यहाँ थोड़ी सी कमज़ोर है, इतनी सशक्त नहीं है, तो जो मेहनत करते होंगे उसके सामने उतना फल नहीं आता होगा। प्रॉफिट जो चाहिए वो जो आप जितनी मेहनत लगती होगी उतना नहीं आता होगा, पर धीरे धीरे इंक्रीज होगा और ये गाड़ी आगे बढ़ेगी। और यहाँ से तिरपन के आसपास से ये लाइन भी आपको काफ़ी प्रॉफिट देगी।
ये 44 45 के आसपास कोई ना कोई व्यापार आपने शुरू किया होगा और इसमें भी एक बदलाव आएगा। हो सकता है ये व्यापार यहाँ पर स्टॉप कर दो 51 के आसपास और ये 52 के आसपास एक और व्यवसाय शुरू हो जाए और ये व्यवसाय चलते चलते आगे चल रहा है और यहाँ से लगभग सत्तावन अट्ठावन के आसपास एक और इनकम की रेखा जो सूर्य पर्वत की ओर देख रही है, ये भी बनी हुई है। तो कंटिन्यू इनकम आपके जीवन में आने वाली है। हाँ, संघर्ष वाला पीरियड लगभग पूरा हो गया, आगे इस तरह का संघर्ष नहीं है। हाँ, आपको इन्वेस्टमेंट जरूर शो हो रहा है क्योंकि हृदय रेखा निकल कर काट रही है, तो ये इन्वेस्टमेंट या परिवार के लिए एक्सपेंस जरूर शो हो रहा है। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये ट्रायंगल देखिए कितना बड़ा है।